Hello friends, welcome back to our channel. दोस्तों, आखिरकार कतर को bangladesh से मदद लेनी ही पड़ी। जी हाँ दोस्तों, आखिरकार bangladesh की आर्मी कतर जा रही है उनकी मदद करने के लिए और बदले में कतर भी bangladesh को बहुत सारे फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगी। दरअसल दोस्तों, बात यह है कि जब bangladesh की आर्मी चीफ इस साल मार्च महीने में कतर के विजिट पर गए थे, तब उन्होंने कतर को आर्मी हेल्प की ऑफ़र की प्रस्ताव दी थी। और जब जून महीने में कतर के chief of defence staff bangladesh के दौरे पर आए थे, तब उन्होंने इस विषय पर अपना सहमति जताया था। दरअसल दोस्तों, ये साल कतर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है, क्योंकि इस साल कतर में होने जा रही है सबसे बड़ा खेल का महाकुंभ फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022। जी हाँ दोस्तों, और ऐसे में देश विदेश से बहुत सारे दर्शक, बहुत सारे खिलाड़ी, बहुत सारे टीम आएंगे और उन सब की सिक्योरिटी प्रोवाइड करने की जिम्मेदारी पूरी तरह से कतर पर रहेगी। लेकिन कतर के पास इतनी सेना मौजूद नहीं है, इतनी सिक्योरिटी पर्सनल मौजूद नहीं है उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए। इसीलिए कतर दुनिया भर से जो बेस्ट आर्मी है उनसे मदद ले रही है। दोस्तों, आपको बता दें कि यूनाइटेड नेशन के जो पीस कीपिंग फोर्स है उसमें सबसे ज़्यादा योगदान अगर किसी देश की आर्मी का है तो वो bangladesh का ही है। और bangladesh के प्रोफेशनल, bangladesh army की प्रोफेशनलिटी पर भी कोई सवाल नहीं उठता। इसीलिए कतर ने आखिरकार bangladesh से मदद मांग ली। दोस्तों, बता दें आपको, वैसे तो कतर के जो सुरक्षा है वो तुर्की ही देखता है, साथ में पाकिस्तान की एयरफोर्स के कुछ पायलट भी वहाँ पर मौजूद रहते हैं। लेकिन कतर के कुल आर्मी पर्सनल की संख्या सिर्फ बाईस हज़ार है और इतने से पूरी देश की सिक्योरिटी को सुनिश्चित करना संभव नहीं था। इसीलिए कतर ने आखिरकार bangladesh से मदद मांग ली। दोस्तों, जून महीने में जब कतर के chief of defence staff bangladesh आए थे, तब उन्होंने bangladesh को आठ अरेबियन घोड़ा भी गिफ्ट किए थे। बदले में bangladesh ने भी आठ हिरन उनको गिफ्ट किया था। बताया जाता है कि कतर किसी भी देश से इस तरीके की मिलिट्री गिफ्ट एक्सचेंज नहीं करते हैं, तो इसीलिए bangladesh उनके लिए बहुत ही खास है और इसीलिए वो bangladesh को ये घोड़े गिफ्ट किए हैं। आपको बता दें, आ, कतर के पास world class transport aircraft C seventeen Globemaster मौजूद है और बताया जाता है दोस्तों, इसी से bangladesh के जो आर्मी पर्सनल है उनको इसी से ले जाया जाएगा। Bangladesh army को ले जाने में या फिर उनको वहाँ पर रहने और दूसरी व्यवस्था दिलाने में जितने भी खर्चा आएंगे ये सब कतर के कतर ही देखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों, ये रही आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।